नमस्ते, madhyamiknewsray में आप सबका स्वागत है। आज हम इस यूट्यूब वीडियो में बंग महिला राजेंद्र बाला घोष द्वारा रचित कहानी भाई बहन का पाठ करने जा रहे हैं। इसका उद्देश्य यह है कि आप इसे सुनकर आसानी से इसके पूछे गए प्रश्नों का उत्तर आप लिख सकते हैं, फिर वह चाहे एमसीक्यू हो या एक वाक्य वाले प्रश्न। साथ ही कहानी को भी आप आसानी से समझ जाएँगे। तो चलिए वाचन शुरू करते हैं। आज नाटी इमली का भरत मिलाप है। दरअसल यहाँ पर नाटी इमली एक जगह का नाम है जो वाराणसी में है। भरत मिलाप मेला का नाम है, अक्टूबर महीना में मनाया जाता है। तो चलिए पाठ की शुरुआत करते हैं। आज नाटी इमली का भरत मिलाप है। बाबू जयराम दास जी अपने दोनों लड़के लड़की को लेकर मेला देखने को जा रहे हैं। दोनों भाई बहन पिता के दोनों हाथ पकड़कर बड़ी खुशी के साथ जा रहे थे। भाई का नाम शायद जो कुछ हो, पर रंग खूब गोरा होने से उसे सब लोग साहब कहकर पुकारते थे। साहब की उम्र कोई ग्यारह साल की थी, पर बहन की उम्र कोई छः सात वर्ष की होगी। उसका नाम तो सुंदर देई था, पर लोग प्यार से उसे सुंदरिया कहा करते थे। एक आने की पूंजी लेकर सुंदर मेला देखने चली थी। उसी के भरोसे जो चीज़ें देखती थी उसी पर टूट पड़ती थी। उसके इस भोलेपन पर साहब बेचारे को बड़ी हंसी आती थी। जब सुंदर दस बारह चीज़ों का नाम लेकर कहने लगी, मैं यह मोल लूँगी, वह मोल लूँगी, तब साहब ने कहा, वाह जी, तुम्हारे पास तो तीन चार पैसे कुल हैं, तुम इतनी चीज़ें कैसे ले सकती हो? मेरे पास बहुत से पैसे हैं, मैं सब कुछ खरीदूंगा, केला, नारंगी, अमरूद, रेवड़ी, नान खताई वगैरह। सुंदर पर साहब की इस बात का कुछ भी प्रभाव न पड़ा, क्योंकि सुंदर की माँ प्रायः उससे कहा करती थी, बेटी तुम भैया से छोटी हो ना, तुम्हें सब चीज़ में भैया से कमती हिस्सा लेना चाहिए। माँ की यह बातें सुंदर हमेशा ध्यान में रखती थी और उसे यह भी दृढ़ विश्वास था कि मैं चार ही पैसे में सब मोल ले सकती हूँ। इन सब कारणों से साहब का हौसला पूरा न हुआ।
जिसके हृदय में संतोष है, उसी ने सब कुछ भर पाया। साहब को सब है और मेरा कुछ नहीं है, यह बात उसे कभी दुख नहीं दे सकती। निज अवस्था में संतुष्ट रहना और उसी के अनुसार चलना बुद्धिमानों का काम है। साहब सुंदर की मूर्खता की बातें पिता से कहने लगे। वह बेचारे साहब के मतलब को न समझकर बोले, हाँ बेटा, पहले मेला देख लो, फिर लौटते वक्त सब ले देंगे। लाचार होकर साहब मदरसे के मौलवी जी की तरह अथवा स्कूल के नीचे दर्जे के मास्टर की भांति बहन को समझाने लगा। सुंदर का चार पैसा अपने हाथ में लेकर एक एक चीज़ का नाम कहता हुआ एक एक पैसा सुंदर को देकर बोला, लो, हो न गया। चार पैसे में चार ही चीज़ें मिलेंगी कि ज़्यादे। फिर साहब अपना सब पैसा एक हाथ में लेकर एक एक चीज़ के नाम से दूसरे हाथ पर रखता गया और बोला, देखो, मैं तो सब चीज़ें ले सकूँगा ना। तब बेचारे सुंदर देई बड़े भोलेपन से भाई के मुँह की ओर देख ताकती हुई बोली, तो क्या उसमें से थोड़ा मुझे भी ना दोगे भैया? सुंदर की इस बात पर साहब को लज्जित होना पड़ा। मेला देखकर निज इच्छा अनुसार चीज़ें लेकर दोनों भाई बहन पिता के संग घर लौट आए। एक दिन शाम को साहब के बड़े भाई श्री राम दिए के उजियाले में बैठकर किताब पढ़ रहे थे। इतने में साहब और सुंदर दोनों आकर वहीं बैठ गए। सुंदर बोला, बड़े भैया, देखो साहब भैया की किताब में कैसी अच्छी रेलगाड़ी की तस्वीर है, तुम्हारे किताब में तो कोई तस्वीर ही नहीं है। इतने में साहब बोल बैठा, अजी तुम तो तस्वीर की गाड़ी कहती हो, मैं आज जो खेलने की रेलगाड़ी पाँच आने में लाया हूँ सो तुमने देखी ही नहीं। यह कहकर साहब चट उस रेलगाड़ी को लाकर बड़े भाई को और छोटी बहन को बड़े उत्साह से दिखाने लगे।
सुंदर ने भी एक पैसे में एक मिट्टी का खिलौना खरीदा था, वह भी चट उस खिलौने को ले आई। सुंदर के इस काम पर साहब हंसकर बोले, एक पैसे का मिट्टी का खिलौना लेकर चलिए दिखाने, देखो मेरी गाड़ी में चाबी लगा देने से कैसी दौड़ती है। सुंदर बेचारी उदास होकर बड़े भाई की तरफ देखने लगी। तब श्री राम हंसकर बोले, तुम्हारा खिलौना बहुत अच्छा है सुंदर। साहब तो पूरा बेवकूफ़ है, नाहक पाँच आने पैसे दूसरे देश के कारीगर को दे आया। साहब ने कुछ रूखेपन से जवाब दिया, दूसरा देश कैसा, मैं तो रामदीन बिसाती से ये गाड़ी मोल लाया हूँ। श्री राम, हाँ मोल तो तुमने रामदीन से ली सही, लेकिन रामदीन ने इसे बनाया तो नहीं है। बनाया है जर्मनी के कारीगरों ने। आखिरकार तुम्हारा नहीं तो बिसाती का पैसा उसके यहाँ गया कि नहीं? वे लोग तो हर तरह से मोटे ताजे हैं और बेचारे यहाँ के जो कुम्हार और कारीगर हैं, उन्हें दिन भर में नमक रोटी भी मुश्किल से मिलती है। वे लोग यदि पाँच आने पैसे पावें तो उनको पेट भर खाने को मिल जाए। खैर सुनो साहब, इस समय हम तुम्हें कुछ न कहते, न तुम्हें रंज होता, किंतु परमेश्वर का यह नियम है कि जो दूसरे किसी को नीचा दिखाना चाहता है वह पहले आप ही नीचा देखता है। न तुम सुंदरिया को नीचा दिखाते, न आप देखते। तुम चाल चलन में, पढ़ने लिखने में अच्छे हो, पर बड़े ही अभिमानी हो। शायद यह दोष तुम्हारे नाम से उत्पन्न हुआ होगा। अच्छा, अब से तुम अपने असली नाम से हरिराम कहकर पुकारे जाओगे। अब इस खिलौने के बारे में दो चार बातें और सुन लो। यह तो तुमने जान लिया कि इसे बनाया है किसने। अब जरा सोच कर देखो, इसे खरीदने से हमारे देश को हानि और दूसरे देश को लाभ पहुंचता है या नहीं। आज तुमने इसे मोल लिया है, दो दिन के पीछे तोड़ फोड़ कर फेंक दोगे, परंतु वैसे ऐसे तुच्छ खिलौनों के लिए कई लाख रुपए हर साल हिंदुस्तान से निकल जाते हैं। इसी तरह सुई, डोरा, कंघी, दियासलाई इत्यादि छोटी मोटी चीज़ों के लिए भी कितने रुपये दूर देश वालों को दे देते हैं, उसका लेखा लगाने से छाती दहल जाती है। और उसी के साथ थोड़े से मुनाफे पर चावल, गेहूँ आदि गल्ले को बेच डालते हैं। इसमें दूसरों का कुछ दोष नहीं है। हम सब अपनी करनी से दीन से दीन, गरीब से गरीब, अधम से अधम हो रहे हैं, पर तभी चेत नहीं होता। हम लोगों में यह एक भारी दोष है कि जितना कहते हैं उसका चौथाई भी नहीं कर सकते। यह बात तो सभी कहेंगे कि भारत का सब तरह से सत्यानाश हो रहा है, किंतु उसकी बिगड़ती हुई दशा को सुधारने में बहुत ही कम मनुष्य बचे हुए हैं। आज तुम लड़के हो, कल तुम ही युवा पुरुष हो जाओगे। यदि चाहोगे तो अपने हाथ से इस गिरे हुए देश की बहुत कुछ भलाई कर सकोगे। तुमको चाहिए कि अपने देश की भलाई के लिए उपाय विचारो और सीखो। लड़कपन में जिस बात का प्रभाव मनुष्य पर पड़ जाता है, बड़े होने पर वह उसी अनुसार व्यवहार करता है। यदि तुम अभी से देसी चीज़ें काम में लाओगे तो मैं स्वदेश की बनी हुई कोई उत्तम चीज़ तुम्हें इनाम दूँगा। ऊपर लिखी हुई बातों को हुए आज बीस वर्ष हो गए हैं। अब बाबू हरिराम वर्मा बी एल शहर के एक नामी वकीलों में से हैं। यद्यपि शहर में कई एक अच्छे अच्छे पुराने वकील हैं, किंतु देश की भलाई के सब कामों में अगुआ होने के हेतु हरिराम सबसे ऊपर रहे हैं। हरिराम ने निज व्यय से मातृ भंडार नामक एक बहुत बड़ी दुकान खुलवाई है, जिसमें हर मनुष्य के काम लायक सब स्वदेशी बनी चीज़ें मिलती है। बाबू श्री राम अपने छोटे भाई का इस भांति स्वदेश प्रेम और अपने उपदेश का प्रभाव देखकर बहुत ही सुखी होते हैं। सुंदर देवी भी ग्यारह वर्ष की अवस्था में एक जमींदार की पतोहू हो गई। उसके पति भी एक देश हितैषी सज्जन हैं। अब सुंदर देवी अपने घर की मालकिन हुई है और अपने पति के सद्गुणों और अच्छे कामों की सहकारिणी बनी है।
इसी के साथ बंग महिला राजेंद्र बाला घोष द्वारा रचित कहानी भाई बहन का मूल पाठ का वाचन पूरा हुआ। इस उम्मीद के साथ कि आपकी परीक्षा में यह मदद करेगा। मैंने पूरा किया। बहुत बहुत धन्यवाद।